नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मिस्को न्यूज़ में। दोस्तों, सरकारी नौकरी से संबंधित आज की महत्वपूर्ण खबरें क्या हैं, आज उनके बारे में बात कर लेते हैं। उससे पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको सरकारी नौकरी की कोई भी न्यूज़ या परिणाम की न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, पढ़ लेते हैं पहली खबर क्या है। पहली खबर है यूपी टेट 2020 परीक्षा सूचना। दोस्तों, पूरी खबर क्या है, 28 फरवरी को टेट 2020 की परीक्षा होगी। दोस्तों, इसकी डेट जो है वो आ चुकी है। राज्य पात-, शिक्षक पात्रता परीक्षा टेट 2020 का आयोजन 28 फरवरी को किया जाएगा। परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने शासन को टेट फरवरी के रवि अंतिम रविवार 28 तारीख को कराने का प्रस्ताव भेजा है। इससे पहले सरकार ने प्राधिकारी को फरवरी में टेट कराने की मंजूरी दी थी। प्राधिकारी सचिव के प्रस्ताव के अनुसार इस परीक्षा के लिए दिसंबर के अंतिम सप्ताह से शुल्क समेत ऑनलाइन आवेदन लेना शुरू किया जाएगा, जो जनवरी के द्वितीय सप्ताह तक चलेगा। चतुर्वेदी ने बताया कि शासन की मंजूरी मिलने के बाद परीक्षा के लिए आगे की कार्यवाही शुरू कर दी जाएगी। तो दोस्तों, 28 फरवरी को आपकी टेट 2020 की परीक्षा होगी। ठीक है दोस्तों, ये खबर हो गई टेट के संबंध में। अब बात कर लेते हैं यूपीपीएससी के संबंध में। दोस्तों, पीसीएस मेंस 2019 में 811 अभ्यर्थी सफल घोषित हो गए हैं और पीसीएस मेंस 2019 में 388 पदों के लिए इंटरव्यू कराया जाएगा। पढ़ लेते हैं पूरी खबर क्या है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने पीसीएस 2019 की मुख्य परीक्षा का परिणाम बुधवार को जारी कर दिया। इसमें पदों की संख्या के मुकाबले करीब अभ्यर्थियों को इंटरव्यू के लिए सफल घोषित किया गया है। ये अभ्यर्थी 388 पदों पर भर्ती के लिए साक्षात्कार में शामिल होंगे। मुख्य परीक्षा 22 से 26 सितंबर तक आयोजित की गई थी। ठीक है दोस्तों, और इसमें जो मुख्य बात है वो पढ़ लेते हैं। परीक्षा में सम्मिलित सामान्य अर्हता के पद जैसे उपकारापाल, कर निर्धारण अधिकारी, विपणन अधिकारी एवं विधि अधिकारी मंडी परिषद और विशिष्टता अहर्त, विशिष्ट अर्हता के पदों जैसे लेखा एवं संप्रेक्षा अधिकारी, विधि अधिकारी लोक निर्माण विभाग तथा भूतत्व एवं खनिकर्म विभाग, ज्येष्ठ गन्ना विकास निरीक्षक एवं पशु चिकित्सा व कल्याण अधिकारी के पदों की संगत सेवा नियमावली में साक्षात्कार का प्रावधान न होने के कारण इनका परिणाम अंतिम चयन परिणाम के साथ घोषित किया जाएगा। दोस्तों, इन पदों में जो है साक्षात्कार की प्रक्रिया नहीं है, तो इनका जो परिणाम होगा जब पीसीएस 2019 का अंतिम परिणाम जारी होगा तो इस, इनका परिणाम भी तभी जारी किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये खबर हो गई पीसीएस मेंस उन्नीस के संबंध में। दोस्तों आगे बात कर लेते हैं, अगली खबर है rrb ntpc के संबंध में। दोस्तों rrb ntpc के एडमिट कार्ड जारी हो गए हैं। जी हाँ दोस्तों, आपका सेंटर कहाँ होगा, आपका सेंटर किस जगह होगा और आपके जो परीक्षा है वो किस शिफ्ट में होगी, ये जानकारी आपको पूरी अपने प्रवेश पत्र से मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, पढ़ लेते हैं पूरी खबर क्या है। एनटीपीसी परीक्षा का शेड्यूल जारी होने के बाद परीक्षार्थियों के प्रवेश पत्र डाउनलोड होने शुरू हो गए हैं। बुधवार को उन अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र डाउनलोड हुए जिनकी परीक्षा 28 दिसंबर को है। बृहस्पतिवार को ऐसे अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र डाउनलोड होंगे जिनकी परीक्षा 29 दिसंबर को होगी। मतलब जिस दिन आपकी परीक्षा होगी उससे चार दिन पहले आपके प्रवेश पत्र जारी होते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, अगर किसी की परीक्षा 30 दिसंबर को है तो उनके जो एडमिट कार्ड हैं वो आपके पच्चीस तारीख को जारी हो जाएंगे। एनटीपीसी में junior clerk cum typist, account clerk cum typist, junior time keeper, train clerk, commercial cum ticket clerk, traffic assistant, senior commercial clerk, तो इस तरह से इसमें कुल बहुत सारी पोस्ट हैं। जैसे गुड्स गार्ड है, स्टेशन मास्टर है, कमर्शियल अप्रेंटिस है। ठीक है दोस्तों, और 28 दिसंबर से 13 जनवरी 2021 तक इनकी परीक्षा आयोजित की जाएगी। दोस्तों ये परीक्षा होगी पहले फेज़ में और पहले फेज़ में कुल 23 लाख अभ्यर्थी शामिल होंगे। इसमें आरआरबी प्रयागराज के अधीन 1.55 लाख, मतलब एक लाख पचपन हज़ार बच्चे इसमें शामिल होंगे। मतलब जो आरआरबी इलाहाबाद रीजन है, आरआरबी प्रयागराज का जो रीजन है, इसमें जो है एक लाख पचपन हज़ार बच्चे परीक्षा देंगे पहले फेज़ में। ठीक है दोस्तों, और इस परीक्षा को संपन्न करवाने के लिए तीन राज्यों के दस शहरों में परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। ठीक है दोस्तों, तो, तो ये खबर हो गई rrb ntpc के प्रवेश पत्र डाउनलोड करने के संबंध में। दोस्तों अब जो अगली खबर है वो आपको बता दूं मैं, rrb ntpc सेकंड फेज परीक्षा सूचना। दोस्तों फर्स्ट फेज में जिनके पर, जिनका परीक्षा नहीं है और जिनके एडमिट कार्ड नहीं आ रहे हैं तो उनके एडमिट कार्ड सेकंड फेज में आएंगे, और जिनके सेकंड में नहीं आएंगे उनके थर्ड फेज में आएंगे, जिनके थर्ड में नहीं आएंगे उनके फोर्थ फेज में आएंगे। तो ये एग्ज़ाम चार या पाँच फेज में होगा। ठीक है, और जो आपका एनटीपीसी का सेकंड फेज है उसका जो शेड्यूल है वो आठ या दस जनवरी तक जारी कर दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इसमें ज़्यादा समय नहीं लगने वाला है अब, क्योंकि आपकी परीक्षाएं शुरू हो चुकी हैं। तेरह जनवरी तक ये आपका शेड्यूल फर्स्ट चलेगा और आपके आठ या दस जनवरी तक सेकंड फेज का भी शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की महत्वपूर्ण खबरें। तो दोस्तों यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।